तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं masala bajra roti. होता है ग्लूटेन फ्री और आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर bajra roti बनाना इतना मुश्किल है और यहाँ पर आप masala bajra roti कैसे बनाएँ, वो भी इतना soft. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अब हम लेंगे कढ़ाई में एक कटोरी भर के पानी, स्वाद अनुसार नमक। ध्यान रखना, आप जिस कटोरी में पानी ले रही हो ना, उसी कटोरी में आप आटा लेना। पानी में थोड़ा सा ही बॉयल आना चाहिए। बिल्कुल इसी तरीके से मैंने यहाँ पर जिस बोल में पानी लिया था उसी बोल में ही आटा ले रही हूँ और इसे आप आटा डालने के बाद ही इसे ही छोड़ लेना दो मिनट के लिए। उसके बाद ही आप एक स्पैचुला की मदद से इसे हम इसे मिक्स कर लेंगे। आप सोच रहे होंगे कि कितना पानी है, बहुत ही ज़्यादा गीला गीला हो गया है, पर दो मिनट रुकना, देखना ये सारा पानी अच्छे से सोख कर लेगा। यहाँ पर ये सारा पानी अच्छे से सोख कर लिया है ना, आप देख रहे हो ना कितना गीला था, अब बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें, क्योंकि इसमें ग्लूटेन नहीं होता है। आटे को बाइंड करने के लिए गेहूँ के आटे हम जब बनाते हैं ना, उसमें ग्लूटेन रहता है, जिससे कि वो अच्छे से बाइंड हो जाता है, पर इसमें ग्लूटेन नहीं है, इसलिए पानी की ज़्यादा ज़रूरत है। अब हम क्या करेंगे ना, उसी मिक्सचर को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। थोड़ा सा इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि इतना गर्म है कि गर्म गर्म गूंथा नहीं जाएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा स्पाइसेस ऐड कर लेते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। ये मसाला हमारा रोटी को और भी ज़्यादा tasty बनाता है, क्योंकि जो लोग गेहूं के आटे खाते रहते हैं ना, उन्हें बिल्कुल भी बाजरा का आटा पसंद नहीं आएगा, पर अगर इस तरह से बनाओगे ना, आपको भी पसंद आएगा। आप देख सकते हो इतना पानी डालने के बाद भी यहाँ पर हमें पानी की ज़रूरत हो रही है। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालकर एक soft सा डो बना लेंगे, बहुत आराम से गूंथ जाएगा। अगर आप नॉर्मली इस तरह से ना बनाकर नॉर्मली जिस तरह से पानी और नमक डालकर बनाते हैं ना, अगर उसी तरह से बनाओगे ना, बिल्कुल भी नहीं अच्छे से नहीं गूंथेगा, बिल्कुल बाइंडिंग नहीं रहता है। अगर आप एक बार इस तरह से बना कर तो देखिए, आपका काम और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। हमने यहाँ तक भी ना थोड़ा सा तेल ना थोड़ा सा घी का इस्तेमाल किया है। मैं यहाँ पर ना एक स्पून तेल ना एक स्पून घी डाली हूँ, बिल्कुल प्लेन ही हम इसे गूंथेंगे, बहुत आराम से गूंथ जाएगा। आप देख सकते हो कितना आराम से गूंथ चुका है। अब हम इसे पाँच मिनट रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम इसमें से पेड़ा बनाते हैं। छोटे छोटे बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा बड़ा ही बनाएंगे, नहीं तो अच्छे से नहीं होगा। किस किस को बाजरा का रोटी खाना पसंद है मुझे ज़रूर कमेंट करना दोस्तों। अगर आप सोच रहे होंगे कि बाजरा का रोटी खाने के लिए आप ज़रूर खाना दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स होता है, बहुत ही अच्छा होता है हमारे सेहत के लिए। अगर आप weightloss करना चाहते हो तो आप आराम से इसे खा सकते हो, बहुत ही बेनिफिट होता है।
आप अपने बच्चों को भी दे सकते हो। तो चलते हैं इसे अच्छे से बेलते हैं। आपने आज तक कभी bajra roti को अच्छे से बेलना सोचा भी नहीं होगा या फिर नहीं बेला होगा, पर आप देख सकते हो बिल्कुल रोटी के जैसा बेल रहा है ये। मैं वीडियो को बिना स्किप किए ही आपके सामने ही बेलकर आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हो बिल्कुल गेहूँ के आटे के जैसा ही ये बेलकर रेडी हो चुका है। बिल्कुल पता नहीं चल रहा है कि ये बाजरा का रोटी है। तो चलते हैं इसे सेकने के लिए। इसे सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब हम गैस का फ्लेम हाई कर लेते हैं। उसके बाद इधर उधर से पलट पलट कर इसे हम सेकते हैं। आपने देखा होगा कि बाजरा का रोटी थोड़ा सा कड़क रहता है, पर मैं आपको दिखाती हूँ कितना soft होता है। गेहूँ के आटे से, गेहूँ की रोटी से भी ये बहुत ही ज़्यादा soft रहता है दोस्तों। हम इस तरीके से पलट पलट कर इसे सेक लेते हैं थोड़ा सा प्रेस करते हुए। आप चाहे तो इसमें घी ऐसे भी डाल सकते हो या फिर ऐसे भी खा सकते हो या फिर लास्ट में घी लगा कर भी खा सकते हो, आपकी मर्जी है। यहाँ पर हमारा रोटी बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। तो दूसरा रोटी भी आप देख सकते हो कितना अच्छा है, बहुत आराम से बन जाएगा दोस्तों। ज़रूर ट्राई करना एक बार। अगर आपको प्लेन bajra roti खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद है, आप इस तरीके से masala bajra roti ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। आप हर रोज़ खाने की डिमांड करोगे masala bajra roti. अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों, बिना कंजूसी के लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। हाँ, इंस्टा और फेसबुक में फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारा bajra roti बन रहा है। आप चाहे तो इसे इस तरह से सेकने के बाद गैस में दिखाकर सेक सकते हो, पर मैं गैस में बना रही हूँ इसीलिए आग में नहीं दिखा रही हूँ। अगर आप चोली में बना रहे हो ना, उसमें आप दिखाकर सेक सकते हो आग में। यहाँ पर हमारा सारा masala bajra roti बनकर रेडी हो चुके हैं। तो चलते हैं ऊपर की तरफ थोड़ा सा घी और डाल देते हैं। अगर आपको इस तरह से घी खाना पसंद है तो आप इस तरह से घी डालकर खा सकते हो, और भी ज़्यादा tasty बना देगा हमारा masala bajra roti को। अगर घी नहीं पसंद तो स्किप कर लेना। ना अच्छे से फोल्ड भी हो रहा है वो भी आप देख सकते हो। आपको लगा था bajra roti ज़्यादा कड़क रहता है, बिल्कुल टेस्ट नहीं करता है, पर एक बार इसे बना कर तो देखिए। मैं आपको दिखाती हूँ कितना soft बना है। आप देख सकते हो ये कितना soft बना है। एक बार तो इसे ट्राई करना बनता है दोस्तों। Thanks for watching.